इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Realme के किसी भी फ़ोन में फ़ोटोज़ को, वीडियोस को hide किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसके लिए video ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप क्या करें, फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाएं और इसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है। या तो आप प्राइवेसी में ढूंढ लें या तो आप सिक्योरिटी में ढूंढ लें। आपको ढूंढना क्या है, प्राइवेसी में जैसे मैं जाता हूँ और यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है प्राइवेट सेफ। आप सर्च भी कर सकते हैं। तो मेरा ये प्राइवेसी के अंदर है, आपको यहाँ पर प्राइवेट सेफ में आ जाना है। अब आपको यहाँ पर एक पासवर्ड सेट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः ये पासवर्ड सेट कर लेता हूँ, इसे यूज़ कर लेता हूँ और एक और बार यहाँ पर पासवर्ड डाल देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर मुझसे क्वेश्चन पूछ रहा है आपकी टीचर का नाम क्या है। ठीक है, कोई भी एक टीचर का नाम दे दे। तो मैं टीचर का नाम कुछ नहीं लिखता हूँ, लेकिन यहाँ पर सिर्फ टीचर ही लिख देता हूँ। ठीक है, टीचर का नाम मैंने टीचर ही लिख दिया और इसे डन कर दिया। बेसिकली ये इसलिए मांगते हैं, कभी आप पासवर्ड भूल जाएं तो ये क्वेश्चन आपसे पूछेंगे आपकी टीचर का नाम क्या है, तो वहाँ पर आप नाम लिख देंगे तो ऑटोमेटिक आपका पासवर्ड खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये प्राइवेट सेफ हमारा इनेबल हो गया है। अब सिंपली आप यहाँ से बैक आ जाएं, यहाँ पर आप अपनी गैलरी में चले जाएं और कोई भी Photo सेलेक्ट कर ले जो आपको hide करनी है। तो मान लीजिए मुझे ये Photo hide करनी है, मैं इसे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर मोर के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, सेट एज प्राइवेट का ऑप्शन आपको दिखता है, इस पर क्लिक कर देना है। तो ये Photo अब हमारी hide हो गई है। अगर आपको ये Photo को देखना है तो आपको सेटिंग्स में जाना है, प्राइवेसी में जाना है। इसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर आपको दिखाई दिखाई देगा प्राइवेट सेफ। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल दें और फ़ोटोज़ में जाएंगे तो यहाँ पर आपको आपकी फ़ोटोज़ दिख जाएगी। तो इसी तरीके से आप फ़ोटोज़, वीडियोज़ या बहुत सी चीज़ें यहाँ पर आप hide कर सकते हैं।